नमस्कार आप देख रहे हैं नफ समाचार मैं हूँ आपके साथ सपना पर्मा बंगाल में चुनावी सरगर्मियद तेज हो चुकी है पश्यम बंगाल में विधान सभाकी कुल 294 सीटों पर 27 मार्च से 8 चर्डों में चुनाव होनी जा रहे हैं जिसके नतीजे 2 मई को आएंग तमाम राजनेतिक पार्टियां अपने अपने स्तर पर सियासत करने में लगी हुई हैं बंगाल में भाजपा की सफाय के लिए तमाम पार्टियां अपने अपने स्तर पर प्रियास करने में चुक चुकी हैं जैसे जैसे चुनाव नस्दी का रहे हैं वैसे वैसे बंगाल में दल बदल की राजनीती भी काफी तेद हो गई है बंगाल में इन दिनों TMC का पढ़रा घारी होता हुआ नजर आ रहा है पहले अख्लेश यादव, फिर तेजस्वी यादव, फिर छार्खन के मुख्या मंद्री हेमन सोरें ने भी TMC को खुले तोर पर अपना समर्थन दिया है और अब अदर विहारी बातपाई सरकार में वित और विदेश मंद्री रह चुके यश्वन सिन्हा ने भी आज TMC में शामिल होकर मंता गीदी को अपना समर्थन दिखाया है TMC में शामिल होने से पहले यश्वन सिन्हा ने मंता वैनर जी से उनके आवास पर मुलाकार की थी मुलाकार के बाद सिन्हा ने केंदी की मोधी सरकार पर जम कर हमला बोला इसे पहले भी मोदी सरकार की नीतियों के खिलाब पूर्ट वित्व मंत्री और वितेश मंत्री रह चुके यश्वन सिना ने कहीं बार नराज़ी जाहिए उन्होंने कहा है कि सरकार के मनमानेपन पर अनकुष लगाने बारा कोई नहीं है हमारे देश के लिए ये सबसे बड़ा खत्रा पैदा हो गया है प्रजातंत्र का मतलब सिर्फ पांस सार में चुनाव और वोटों से नहीं है इसका मतलब जो लोग चुक कर आए है वो लोगों के लिए काम करे हिसान आज से परिशान है लेकिन किसी को कोई चिंता नहीं मजदूर पलाएं करके कैसे गई वो सब हमने देखा शिक्षा, सुआस्ते, ये सब आज सुखच सिदी से बुजर रहे है और सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं है इस खबर पर आखी क्या राय है हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताए देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये नफसा माचार, शुक्रिया